सो हे दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको 10 ऐसे tips बताने वाला हूँ जिसकी हेल्प से आप कोई भी interview इजीली क्रैक कर सकते हो। तो गाइस, सबसे पहला जो टिप है आपके लिए वो है फर्स्ट इंप्रेशन। फर्स्ट इंप्रेशन का मतलब क्या है कि जब भी आप कोई भी interview देते हो तो सबसे पहली चीज़ आप देते हो सेल्फ इंट्रोडक्शन। तो सेल्फ इंट्रोडक्शन के टाइम पे क्या होता है कि बहुत बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम कितना बोले कितना नहीं। तो किसी interview में हम काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं और किसी interview में हम काफ़ी कम इन्फॉर्मेशन देनी है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आप एक पेपर में या एक नोट में आप लिख सकते हो आपको क्या-क्या एक्सप्लेन करना है सेल्फ इंट्रोडक्शन में, और आप इजीली उन चीज़ों को एक्सप्लेन करो because first impression बहुत मैटर करती है, क्योंकि आपके इंट्रोडक्शन से ही आपका इंप्रेशन पड़ता है कि कैसे आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहे हो, कैसे आप चीज़ों को डिफाइन कर रहे हो, तो बहुत मैटर करता है। इंट्रोडक्शन एक छोटी सी चीज़ है, बट या that is a first impression and very much important. Second चीज़ होती है वो है कॉन्फिडेंस। आपको हमेशा ये ध्यान में रखना है कि interview के लिए कोई भी परफेक्ट कैंडिडेट नहीं होता है, हर कोई टाइम के साथ परफेक्ट बनता है। तो आपको अपना कॉन्फिडेंस है वो हमेशा हाई रखना है, क्योंकि एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखो, interview देने वाले आप होते हो, रिजल्ट देने वाले तीन या चार अलग-अलग लोग होते हैं। एक तो जो मैनेजर आपका interview ले रहे हैं उनके ऊपर या तो डायरेक्टर और उनके साथ एचआर, यानी डिसीजंस तीन या चार लोगों में बटा रहता है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि मैं अगर यहाँ पे बहुत अच्छा परफॉर्म करूँगा तो हो जाएगा, नहीं करूँगा तो नहीं होगा, क्योंकि जो डिसीजंस है वो डिवाइडेड है, ठीक है। तो आपको अपना बेस्ट देना है हर बार, बिना ये सोचे कि रिजल्ट क्या आएगा, और अपना कॉन्फिडेंस लेवल हमेशा हाई रखना है, क्योंकि हर कोई एज अ फ्रेशर ही अपनी जर्नी Start करता है, आप भी अपनी जर्नी एज अ फ्रेशर he Start करने वाले हो। जो थर्ड टिप है गाइज वो है अंडरस्टैंडिंग। सो आपको हमेशा ये समझना है कि इंटरव्यूअर आपसे क्या क्वेश्चन पूछ रहा है और कौन से क्वेश्चंस पूछ रहा है। बहुत बार क्या होता है कि हम क्वेश्चंस को जैसे ही सुनते हैं और तुरंत आंसर करने का ट्राई करते हैं। ऐसा क्यों होता है कि हमें कोई चीज़ लगता है कि हमें आती है तो हम बहुत जल्दी आंसर करने का ट्राई करते हैं, और हमें कोई चीज़ नहीं आती तो हम बहुत जल्दी डीमोटिवेट भी हो जाते हैं। सो क्वेश्चन को पहले आप ध्यान से सुनो, और अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो इंटरव्यूअर को वापस पूछो, अगर दूसरी बार नहीं समझ में आया तो एक बार वापस पूछो, लेकिन क्वेश्चन को आपको ध्यान से सुनना है, फिर थोड़ा टाइम लेना है, आपको समझने का कोशिश करना है, क्वेश्चन को ब्रेक डाउन करो और फिर ट्राई करो आंसर करने का। जब आप ऐसा ट्राई करोगे तो आप क्वेश्चन को ईजिली समझोगे और आपको interview के बाद भी ध्यान में रहेगा कि मुझसे क्या क्वेश्चन पूछा गया था, आपको प्रैक्टिस करते वक्त भी वो हेल्प मिलेगी। तो टाइम लो, क्वेश्चन को समझो, फिर ही क्वेश्चन को आंसर करो। एंड जो फोर्थ टिप है गाइस वो है एक्सप्लेनिंग। तो एक्सप्लेनिंग का मतलब क्या हुआ कि बहुत बार ऐसा होता है कि आपको क्वेश्चन पता तो चल गया, आपको आंसर भी पता है, लेकिन आप प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाते और कन्वे नहीं कर पाते इंटरव्यूअर को। तो आप इस चीज़ को कैसे इंप्रूव कर सकते हो? आपको क्या करना है, आप घर पे ही ट्राई करो, ठीक है, कुछ बेसिक क्वेश्चन का आंसर करने का ट्राई करो और उसको रिकॉर्ड करो कि आप जो आंसर कर रहे हो, फिर उस रिकॉर्डिंग को सुनो कि क्या आप जो एक्सप्लेन कर रहे हो वो आपको खुद को समझ में आ रहा है कि नहीं। अगर आपको खुद को समझ में आ रहा है तो दूसरों को भी वो चीज़ ज़रूर समझ में आएगी। और एक्सप्लेनिंग के वक्त हमेशा ध्यान में रखना है आपको कि आपको एक्सप्लेन कोई भी चीज़ करो ना तो स्लोली करो। बहुत बार हमें ऐसा होता है कि अगर हमें आंसर आता है तो हम स्पीडीली उसको कन्वे करते हैं, स्पीड में बोलते हैं उस चीज़ को।
तो उस चीज़ को एक्सप्लेन करने का यही सही तरीका है। और अगर आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे प्रॉपरली तो उसका एक मेजर रीज़न हो सकता है कि जो इंग्लिश होता है ना, उस लैंग्वेज पे आपका कमांड ना होना। तो वो कोई अच्छी या बुरी बात नहीं है कि उस चीज़ पे कमांड नहीं है, क्योंकि बहुत लोगों का ऐसा होता है कि इंग्लिश पे अच्छी कमांड नहीं होती है, बट धीरे धीरे एक्सप्लेन करते करते आप बेटर होते जाते हो डे बाई डे। गाइस जो फोर्थ टिप है वो है फ़्लो को लेके। जो interview का फ़्लो होता है ना, जब interview Start होता है तो हम काफ़ी अच्छे से स्टार्ट करते हैं जब हम इंट्रोडक्शन देते हैं, क्योंकि शायद हमने इंट्रोडक्शन पहले से ही प्री प्लान कर रखा होता है। फिर कुछ क्वेश्चन आपसे ईजी पूछे जाते हैं, तभी भी फ़्लो बहुत अच्छा होता है। लेकिन जैसे जैसे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आते हैं ना, तो हमारा फ़्लो एकदम टूट जाता है। फ़्लो टूट जाना यानी हमारा कॉन्फिडेंस एकदम लो हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है गाइस? क्योंकि हमारे अंदर एक चीज़ रहती है कि एक्साइटमेंट एंड फिर लाइक डीमोटिवेशन। तो आपको दोनों को मैनेज करना है। तो जब आपको एक्साइटमेंट यानी जब आंसर्स आते हैं तो उसको भी एक फ़्लो में ही आंसर करना है। बहुत फास्ट या बहुत खुश हो गया ऐसा नहीं कि आंसर करना है। और जब आपको नहीं आते तब भी आपको क्वेश्चंस को ऐसे ही हैंडल करना है। तो जब आपको नहीं आता तब कैसे हैंडल करना है, आप सिंपली इंटरव्यूअर को बोल सकते हो like I haven't done this topic और I haven't practice it but I surely have a look and I practice it. आप ऐसा सिंपली बोल सकते हो, या ऐसा भी बोल सकते हो I am not able to recall this question और I am not able to recall this topic as of now. आप इंटरव्यूअर को ऐसा बोल सकते हो और उस फ्लो को आप मेंटेन रख सकते हो। ऐसा नहीं करना कि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड, बहुत ज़्यादा फास्ट और बहुत ज़्यादा स्लो हो जाना है। और गाइस जो नेक्स्ट टिप है वो है टेक्निकल को लेके। तो समझो अगर कोई आईटी कंपनी में आप interview दे रहे हो, ठीक है, तो मोस्ट प्रॉब्ली आप एक सॉफ्टवेयर को सीख के गए होगे और उसी सॉफ्टवेयर पे interview हो रहा होगा। तो interview के लिए जो सॉफ्टवेयर आपने सीखा होगा तो उसका टेक्निकल आपको मिनिमम फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट प्योर नॉलेज होना चाहिए। फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट नॉलेज क्यों प्योर होना चाहिए कि अगर आपको फिफ्टी परसेंट भी नॉलेज प्योरली नहीं है तो आप खुद कॉन्फिडेंस नहीं आएगा आपको कि interview आप अच्छे से दे पाओगे। और इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन पूछेंगे तो उसमें भी आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स होगी। तो मेक श्योर करना कि आपको फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट प्योर नॉलेज है, फिर ही आप interview को दो। अगर आपको लगता है कि नहीं प्रैक्टिस की कमी है तो थोड़ा प्रैक्टिस कर लो, फिर आप interview को दो, क्योंकि बट ऑब्वियस है जिसने अच्छे से प्रैक्टिस किया होगा उसका कॉन्फिडेंस भी हाई होगा, उसका मोटिवेशन भी हाई होगा और interview में उसे क्वेश्चंस आने के या एक्सप्लेन करने के ज़्यादा चांसेस होंगे। और जो नेक्स्ट टिप है वो है बिहेवियर को लेके। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि बिहेवियर का interview से क्या लेना देना, या इंटरव्यूअर को हमारे बिहेवियर का कैसे पता चलेगा उस पंद्रह या बीस मिनट में। सो गाइस मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि मैं एक मॉक interview ले रहा था, ठीक है। तो कैंडिडेट को मैंने बोला कि आप वो कोड लिख के मुझे बताओ, ठीक है। तो कैंडिडेट ने जब कोड लिखा तो मैंने उन्हें बोला कि could you explain the code, जो आप कोड लिख रहे हो मुझे वो कोड भी एक्सप्लेन कर सकते हो। तो उन्होंने मुझे बोला कि I will explain you after writing the whole code. तो उन्होंने मुझे बोला कि मतलब मैं एक्सप्लेन करूँगा पूरा कोड लिखने के बाद। तो उन्होंने बहुत सही जवाब दिया।
बट ये काइंड ऑफ एक छोटा सा स्मॉल सा ये है कि शायद इंटरव्यूअर को अच्छा ना लगे। अगर वो आपको बोल रहा है कि आप कोड को एक्सप्लेन करो तो आप सेम टाइम एक्सप्लेन कर सकते हो कि जो आप कोड लिख रहे हो, लाइक आपने डेटा लिखा तो आपने डेटा क्रिएट करने के लिए डेटा लिखा, सेमी कॉलम दिया तो स्टेटमेंट को एंड करने के लिए सेमी कॉलम दिया। You can explain at the same time. So छोटे छोटे पॉइंट्स आपके बिहेवियर को दर्शाता है और सो या ये मतलब मैटर करता है, डायरेक्टली नहीं बट हाँ इनडायरेक्टली आप इसके भी फाइव टेन पॉइंट्स interview में आराम से ऐड कर सकते हो। बिकॉज किसी को भी पसंद है, किसी भी मैनेजर या डायरेक्टर को, कि मेरी टीम में मैं एक अच्छे कैंडिडेट को हायर करूँ, क्योंकि वो एक कैंडिडेट को हायर नहीं करते अकेले, एक पूरी टीम को क्रिएट करते हैं और वो चाहते हैं कि ये इन्वायरमेंट अच्छा बना रहे, ठीक है। वर्स्ट केस में भी अगर कैंडिडेट अच्छा होगा तो वो अच्छे बिहेव करेगा। और जो नेक्स्ट टिप है वो है डॉक्यूमेंट को लेके। सो गाइज आपके जो डॉक्यूमेंट होने चाहिए, एकेडमिक डॉक्यूमेंट, वो कंप्लीट होने चाहिए। आप मेक श्योर करना कि आप कॉलेज से सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर लो, सारे सेमेस्टर के भी डॉक्यूमेंट और फाइनल डॉक्यूमेंट भी, क्योंकि क्या होगा, समझो कि आपका फर्स्ट राउंड क्लियर हो गया, मतलब आपको डॉक्यूमेंट सबमिशन का टाइम आएगा, ठीक है, आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे एचआर को। तो उस टाइम पे क्या होता है कि बहुत लोगों के पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं होता या इनकम्प्लीट डॉक्यूमेंट होते हैं, तो आप लास्ट मोमेंट पे कॉलेज से कलेक्ट करने जाओगे तो समझो कि कंपनी को ज्वाइनिंग तुरंत करानी होगी कुछ दिन में, ठीक है, तो आपका प्रोसेस वहाँ पे स्टक हो सकता है। तो आप मेक श्योर करो आप सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर लो और उसके बाद मेक श्योर करना कि सारे डॉक्यूमेंट आप एक स्कैन करके आप गूगल ड्राइव पे अपलोड कर सकते हो। गूगल ड्राइव पे अपलोड करने का फ़ायदा ये है, कभी भी कोई भी इंटरव्यूअर आपसे डॉक्यूमेंट मांग रहा है शेयर करने के लिए, ठीक है, अब वो आपको बोल रहे हैं कि आप अपना डॉक्यूमेंट शेयर करो एकेडमिक, तो आप तुरंत अपनी जो भी डिटेल है, अपने आधार कार्ड, पान कार्ड या एकेडमिक डॉक्यूमेंट, तुरंत उनको लिंक शेयर कर सकते हो और वो लिंक से वो सारे डॉक्यूमेंट वो ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। आपको फ़ोटो क्लिक करने की या मैनुअली सबमिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आज के टाइम पे वैसे भी जैसे जितने भी डॉक्यूमेंट होते हैं वो आपको ऑनलाइन ही सबमिट करने होते हैं, तो अगर आपने ड्राइव पे अपलोड करके रखा होगा तो आपके लिए बहुत ईजी होगा और अच्छा भी होगा। एंड गाइस अब जो नेक्स्ट टिप है वो है फीडबैक को लेके। तो आपको हर interview के बाद एक फीडबैक ज़रूर लेना है। आप इंटरव्यूअर से सिंपली पूछ सकते हो कि can you tell me which are the things I need to improve upon last में। अगर आपको ऐसा लगता है कि इंटरव्यूअर आपसे नहीं पूछ रहे सामने से, बिकॉज इंटरव्यूअर मोस्टली सामने से आपको पूछते हैं कि do you have questions and में, तो अगर वो पूछते हैं तब आप ये पूछ सकते हो। अगर वो नहीं पूछते तो यू कैन सिंपली आस्क कि can I have one minute, can you like let me know which are the things I need to improve upon so I can improve myself for the next interviews. तो आप सिंपली वो चीज़ें नोट कर सकते हो जो उन्होंने बोली हैं और आप मेक श्योर करना कि वो चीज़ें आप इम्प्रूव करो। एंड गाइज जो नेक्स्ट स्टेप है वो है ट्रैकिंग। सो गाइज आपको क्या होता है जब आप ट्रेनिंग करते हो ना, कहीं से कुछ सीखते हो, तो ट्रेनिंग के टाइम पे आपको सारी चीज़ें एक फ़्लो में चल रही होती हैं, ठीक है, बिकॉज कोई आपको पढ़ा रहा होता है तो उन्हें पता होता है कि कब कब कितना पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है। लेकिन ट्रेनिंग के बाद जब आप job के लिए अप्लाई करते हो ना, तो उस वक्त आपको पता नहीं होता कि कितने टाइम में क्या हो रहा है, कितना मुझे लग रहा है और कितना मुझे लगना चाहिए, कैसे मैं कर रहा हूँ, सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ, व्हाट्स सो ऑन। तो आप क्या कर सकते हो, एक्सेल शीट क्रिएट कर सकते हो। वो एक्सेल शीट में लिस्ट ऑफ कंपनी, सारी कंपनी उसके नाम डाल दो, जो जो उस फील्ड में या जो जो वो सॉफ्टवेयर यूज़ करती हैं।
उन कंपनीज़ को एक्टिवली अप्लाई करो, ट्रैक करो डेली आप कितने लोगों को अप्लाई कर रहे हो, ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसे भी अप्लाई कर रहे हो। अगर किसी ने बोला है कि फॉलोअप लेने के लिए पाँच दिन बाद, तो वहाँ पे नोट डालो कि ये कंपनी में मुझे ये व्यक्ति ने मुझे फॉलोअप के लिए बोला है। तो अगर आप ऐसे ट्रैक करते हो डेली, ठीक है, और कोई भी interview आप देते हो तो उसके फीडबैक भी कलेक्ट करते हो, तो वो भी वहाँ पे नोट डाउन करो हर interview के। कोई क्वेश्चंस आपको नहीं आ रहे, कोई क्वेश्चंस पे आपको डाउट है, तो वो चीज़ें नोट डाउन करो, उस चीज़ों को इम्प्रूव करो। तो ट्रैकिंग आपका बहुत ज़रूरी है, because आपको ट्रैक नहीं करते ना तो आपको पता नहीं चलता कि मैं कैसे दे रहा हूँ, क्या हो रहा है, कैसे चल रहा है, ठीक है। और guys at the end of the day मैं आपको बोनस टिप बताता हूँ। देखो, कोई भी जो कैंडिडेट होता है वो परफेक्ट नहीं होता interview के लिए। ऐसा ज़रूरी नहीं कि वो बंदे की डिग्री कितनी भी अच्छी हो, उसने मास्टर्स किया हो, एमबीए किया हो या एक्स वाई जेड कुछ भी किया हो, लेकिन वो सेलेक्ट हो उस interview में, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है, उसके एकेडमिक या कुछ चीज़ों को लेके। सो interview में सेलेक्ट होंगे उसके चांसेस कैसे होते हैं, देखो गाइस ये डिपेंड करता है कि कैसे आप इम्प्रूव कर रहे हो। ये ज़रूरी नहीं कि आप पहला interview क्रैक करो, बट हाँ, आप अगर हर interview में खुद को इम्प्रूव कर रहे हो, जो मिस्टेक आपने फर्स्ट interview में की अगर वो इम्प्रूव कर रहे हो नेक्स्ट interview में और उसके नेक्स्ट interview में, तो आपके चांसेस हमेशा ज़्यादा होते हैं कंपेयर टू समवन जो पहली बार interview दे रहा है। तो improvement is the key of selection, ये हमेशा ध्यान में रखना। और कोई भी परफेक्ट नहीं होता और कोई भी वर्स्ट नहीं होता या कोई भी ख़राब नहीं होता। इट्स ऑल अबाउट इम्प्रूविंग कि आपको क्या लग रहा है कमी है, आप फीडबैक भी ले रहे हो और इन चीज़ों को इम्प्रूव करो, दैट्स ऑल. ऐसा करने से आप कोई भी interview आराम से क्लियर कर सकते हो। अगर आप सैस के मॉक interview देना चाहते हो तो मुझे कनेक्ट कर सकते हो। चैनल के अबाउट सेक्शन में वन टू वन काउंसलिंग का ऑप्शन है, और रिलेटेड कोई भी डाउट या क्वेश्चन हो तो उसके रिलेटेड भी आप मुझे चैनल के अबाउट सेक्शन में वो वन टू वन काउंसलिंग पे ऑप्शन पे क्लिक करके मुझे कनेक्ट कर सकते हो। और बाकी कोई डाउट्स है तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।